तो दोस्तों आज का मेरा टॉपिक है bhinn ka Guna और भाग। जैसे कि यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है 210 बाटा 400, इसमें भाग करना है 120 बटे 500 से, यानी इतना बड़ा भिन्न है, इसमें भाग करना है दूसरा भिन्न, इतने बड़े बड़े भिन्न है, कैसे करेंगे, आसान तरीका क्या है। और वहीं पर दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर देखिए चार बटे सात में गुना करना है चौदह बटे पाँच से और फिर इसी में भाग करना है तीन बटे दस से, यानी bhinn ka Guna और bhinn ka Bhag एक ही क्वेश्चन में कंबाइंड रहे। तो इस तरह के क्वेश्चन को एक साथ कैसे सॉल्व करते हैं, आसान विधि क्या है ना, हम सीखेंगे। इससे पहले हम सिंपल जो bhinn ka Bhag होता है उसको सॉल्व करना सीख लेते हैं। तो आइए सबसे पहले bhinn ka Bhag जो कि बड़े बड़े भिन्न है इसको सॉल्व करना सीखते हैं। आसान विधि क्या है ना वो हम जानते हैं। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, तो हमारा क्वेश्चन में करना क्या है, इस पहले भिन्न में भाग करना है दूसरे भिन्न से। तो सबसे पहले देखिए बड़ा बड़ा भिन्न दिया गया है, तो सबसे पहला काम कि हम इसको सरल करेंगे। सरल कैसे करेंगे, देखिए ये क्या है, 210 के बाटा में है 400, तो जब भी बाटा में संख्या रहता है ना तो कटता है। कटता कैसे, देखिए यहाँ पर ऊपर में एक जीरो से नीचे में एक जीरो कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पर भी ऊपर में एक जीरो से नीचे में एक जीरो कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या बच गया, तो यहाँ पर आपका 21 और बाटा में यहाँ पर आपका 40 बच गया। भाग का चिन्ह है तो यहाँ पर हम भाग का चिन्ह लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका 12 ऊपर में और नीचे में आपका 50 बच गया, जो कि हम 50 लिख दिए। अब देखिए करना क्या है, इक्कीस बटे चालीस में आपको भाग करना है बारह बटे पचास एक दूसरे भिन्न से। तो देखिए ये हमारा bhinn ka Bhag, चूंकि एक भिन्न में भाग करना है दूसरे भिन्न से, और bhinn ka Bhag सॉल्व करने का नियम क्या होता है, देखिए सबसे पहला काम कि जो पहला भिन्न है ना इसको जैसे के तैसे नीचे लिखेंगे, यानी इक्कीस बटे चालीस है तो इक्कीस और बाटा में चालीस जो है ना हम यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद इस भाग के चिन्ह को गुना में कन्वर्ट करेंगे, और जैसे ही भाग के चिन्ह को गुना में कन्वर्ट करेंगे नियम क्या होता है कि इस भाग के चिन्ह के बाद वाला जो भिन्न है ना ये पलट जाएगा, यानी बारह बटा पचास है ना, तो जो पचास नीचे है ये आपका बाटा के ऊपर चला जाएगा और जो बारह नीचे ये बाटा के नीचे आ जाएगा, यानी पचास के बाटा में यहाँ पर बारह जो है लग जाएगा। अब देखिए कुछ इस तरीका से हमारा क्वेश्चन आ चुका है, यानी इक्कीस बटे चालीस में गुना करना है पचास बटे बारह से, तो ये जो है हमारा bhinn ka Guna हो गया, चूंकि गुना करना है एक भिन्न का दूसरे भिन्न से। अब देखिए bhinn ka Guna सॉल्व करने का नियम क्या होता है कि इसको कटाया जाता है। कटाते कैसे हैं, अगर ये संख्या है ऊपर नीचे ऊपर नीचे कट रहा है तो हम ऊपर नीचे भी कटा सकते हैं, और नहीं तो तिरछा तिरछी तिरछा तिरछी कटाने का नियम होता है। देखिए यहाँ पर चालीस है, यहाँ पर क्या है पचास है, तो क्या चालीस और पचास कटेगा? हाँ कटेगा। क्यों कटेगा, कब कटता है संख्या? तो देखिए चालीस और पचास ये दोनों संख्याएं किसी भी एक संख्या के पहाड़ा में होगा ना, तब ये संख्याएं आपस में कट सकता है।
तो ये 40 और 50 जो है ना 10 के पहाड़ा में दोनों संख्याएं हैं। 10 के पहाड़े में 40 भी है और 10 के ही पहाड़े में 50 भी है, यानी केवल 10 के पहाड़ा में ये दोनों संख्या है ना, तो 10 से ये दोनों संख्या कट जाएगा। तो देखिए 10 के पहाड़े में 40 जो है ना, 10 चौके 40 चार बार में है, और 10 के पहाड़े में 50 जो है ना, 10 पंचे 50 पाँच बार में है, यानी 10 से 40 और 50 कट गया। अब देखिए यहाँ पर 4 और यहाँ पर 5 हो गया। अब देखिए यहाँ पर है 21, यहाँ पर है 12, तो क्या 21 और 12 कटेगा? हाँ यह भी कटेगा। देखिए 3 से कटेगा, 3 के पहाड़ा में 12 है, 3 चौके 12 चार बार में, और 3 के पहाड़ा में 21 है, तीन सत्ते इक्कीस सात बार में, यानी कट गया। अब देखिए अब यहाँ पर ऊपर में 5 और नीचे में 4 बच गया, और यहाँ पर ऊपर में 7 और नीचे में क्या 4 बच गया। तो क्या ये संख्याएं और भी आगे कटेगा? नहीं कटेगा। देखिए यहाँ पर ऊपर में 7 और नीचे में 4 बच गए, तो 7 और 4 जो है ना, ये दोनों संख्याएं किसी भी एक संख्या के पहाड़े में नहीं है, तो ये भी नहीं कटेगा। 5 और 4 भी आपस में नहीं कटेगा, 5 और ये 4 भी आपस में नहीं कटेगा, और 7 और ये 4 भी आपस में नहीं कटेगा। तो जब भी संख्याएं नहीं कटते तो क्या करते हैं, गुना करते हैं। गुना कैसे करेंगे? देखिए यहाँ पर 7 गुना करेंगे 5, यानी यहाँ पर लिखेंगे नीचे में सेवन गुने फाइव, और बाटा में क्या बच गया है, तो यहाँ पर 4 और गुना में यहाँ पर आपका 4। अब देखिए सात गुना करेंगे 5 में सात पंजे पैंतीस और चार चौके हो जाएगा 16 और पैंतीस बटे सोलह। ये हो गया हमारा पहले क्वेश्चन का फाइनल आंसर। बात की जाए दूसरे क्वेश्चन की, तो दूसरे क्वेश्चन में bhinn ka Guna और bhinn ka Bhag एक साथ दिया गया है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? यहाँ पर तो भाग का चिन्ह है और गुना का भी चिन्ह है। तो जब भी आपको दो या दो से अधिक चिन्ह मिल जाए और आपको क्वेश्चन सॉल्व करना हो तो करना क्या होता है, यहाँ पर आपको बोडमास रूल का यूज करना होता है। बोडमास रूल अगर आपको पता हो तो ठीक है, और नहीं पता है तो फिलहाल के लिए मैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से आप बोडमास रूल सीख सकते हैं कि बोडमास रूल का नियम क्या होता है। तो देखिए बोडमास रूल कहता क्या है, बोडमास रूल कहता है कि एक ही क्वेश्चन में दो या दो से अधिक चिन्ह यानी गुना भी रहे या भाग भी रहे, तो इस कंडीशन में सबसे पहले आपको भाग को सॉल्व करना है, उसके बाद गुना को सॉल्व करना होता है। समझ रहे हैं ना? तो देखिए यहाँ पर है भाग, तो इस भाग से पहले जितने भी भिन्न संख्या दिया गया है उसको ज्यों का त्यों लिखेंगे। यानी यहाँ पर है 4 और बाटा में 7, तो 4 और बाटा में 7 लिखेंगे, गुना है तो यहाँ पर हम गुना लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या है, 14 और बाटा में 5, तो इसको भी ज्यों का त्यों लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पर है भाग का चिन्ह, तो जब भी भिन्न का भाग सॉल्व किया जाता है ना, तो इस भाग के चिन्ह को आपको गुना में कन्वर्ट करना है। जहाँ पर है भाग का चिन्ह वहाँ पर कर देना है आपको गुना, और जैसे ही भाग के चिन्ह को गुना में कन्वर्ट करना है, नियम क्या होता है कि इस भाग के चिन्ह के बाद वाला जो भिन्न है ना ये पलट जाएगा। यानी तीन बटे दस है ना, तो जो 10 नीचे ये ऊपर चला जाएगा और जो ऊपर तीन ये नीचे आ जाएगा, यानी तीन बटे दस है तो यहाँ पर आपका 10 और बाटा में 3 हो जाएगा। समझ रहे हैं ना?
यानी पलट गया संख्याएं। क्यों पलटा? क्योंकि भाग के चिन्ह को मैंने गुणा में कन्वर्ट किया। यह भिन्न के भाग सॉल्व करने का नियम होता है कि पहला भिन्न मैंने जैसे कि तैसे लिखा, भाग के चिन्ह को गुणा में कन्वर्ट किया और इसके बाद वाला जो भिन्न है ना इसको पलट कर मैंने लिख दिया। अब देखिए ये जो है हमारा bhinn ka Guna हो गया, चूंकि एक bhinn ka Guna करना है दूसरे भिन्न में और दूसरे bhinn ka Guna करना है तीसरे भिन्न में, तो bhinn ka Guna करना है एक दो तीन भिन्नों के बीच में आपस में क्या करना है, गुना करना है। तो जब भी आपको bhinn ka Guna करना हो तो वहाँ पर नियम क्या होता है कि इसको कटाया जाता है। कटाते कैसे हैं, अगर ये संख्या है ऊपर नीचे ऊपर नीचे कट रहा है ना तो हम ऊपर नीचे कटा सकते हैं, और नहीं तो तिरछा तिरछी तिरछा तिरछी कटाने का नियम होता है। और नियम यह भी होता है कि अगर ये संख्या से तिरछा तिरछी में ये संख्या कट रहा है तो इसको भी कटाएंगे, अगर इसी संख्या से ये संख्या कट रहा है ना तो इसको भी कटाएंगे, यानी कहीं से कहीं कहीं से कहीं आप कटा सकते हैं अगर संख्याएं कट रहा है तो। तो चलिए अब कटाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या है सात, यहाँ पर क्या है चौदह, तो क्या सात और चौदह कटेगा? हाँ कटेगा। कब कटता है संख्याएं? जब किसी भी एक संख्या के पहाड़ा में ये दोनों संख्या आएगा ना तब ये संख्याएं कट जाएगा। तो देखिए सात के पहाड़ा में सात भी है एक बार में, और सात के पहाड़े में चौदह भी है, सात दूनी चौदह दो बार में। अब देखिए यहाँ पर क्या है पाँच, यहाँ पर क्या है दस, तो पाँच के पहाड़े में पाँच है एक बार में और पाँच के पहाड़े में दस है दो बार में, यानी पाँच के पहाड़े में पाँच भी था, पाँच के पहाड़े में दस भी था, तो ये दोनों संख्याएं कट गया। अब देखिए यहाँ पर आ गया दो और यहाँ पर है तीन, तो क्या दो और तीन कटेगा? नहीं कटेगा। क्यों? क्योंकि दो और तीन किसी भी एक संख्या के पहाड़ा में ये दोनों संख्या एक साथ नहीं आएगा ना, तो ये संख्या आपस में नहीं कट सकता है। अब देखिए यहाँ पर है तीन, यहाँ पर क्या है चार, तो चार और तीन भी आपस में नहीं कट सकता है क्योंकि चार और तीन भी किसी भी एक संख्या के पहाड़ा में मौजूद नहीं है। तो देखिए जो भी संख्या कटने वाला होगा उसको आपको कटा देना है, और जब नहीं कटता है तो क्या करते हैं, गुना करते हैं। गुना कैसे करेंगे, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कटने के बाद इस बाटा के ऊपर क्या बच गया है चार, तो लिखेंगे चार, और गुना में इस बाटा के ऊपर में यहाँ पर क्या बच गया है दो, और गुना में इस बाटा के ऊपर यहाँ पर क्या बच गया है दो। अब देखिए बाटा में क्या बच गया है, तो यहाँ पर एक और यहाँ पर एक और यहाँ पर आपका तीन बच गया है। अब देखिए चार का गुना करेंगे दो में, चार दूनी की आठ, और आठ का गुना करेंगे दो में ना तो आठ दूनी का हो जाएगा सोलह, और बाटा में देखिए एक का गुना करेंगे एक में तो एक, और एक का गुना करेंगे तीन में तो एक तीन तीन, यानी सोलह बटे तीन, ये हो गया इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो दोस्तों I hope कि इसी तरीका को यूज करके आप bhinn ka Bhag और bhinn ka Guna और भाग एक ही क्वेश्चन में रहे तो आप उसको सॉल्व कर लेंगे। तो अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और इस चैनल पर पहली बार आए हैं ना तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपकी जो भी मैथ की तैयारी हमेशा चलती रहे और आपका मैथ काफ़ी स्ट्रांग हो जाए।